Hey guys, welcome back to my channel. आज मैं एक्सप्लेन करने वाली हूँ Raisinghani vs Raisinghani web series के एपिसोड फोर, फाइव और सिक्स को। बाकी एपिसोड जैसे ही ऑन एयर होंगे मैं उनकी भी स्टोरी एक्सप्लेन कर दूंगी। अभी जिसने इस वेब सीरीज़ का फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है वे पहले फर्स्ट पार्ट को देख लो, उसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अभी थोड़ा सा रिकैप कर देती हूँ। राजदीप Raisinghani की अपनी बिग लॉ फर्म है। राज का एक्सीडेंट हो गया है और अभी कोमा में है। राज के बाद उसकी बेटी अनुष्का को उस फर्म को एज इट इज़ रखने को काफ़ी फाइट्स और टेंशन को डील करना पड़ रहा है। अनुष्का ने फर्म के सीनियर लॉयर्स को अपने राइट्स शेयर करके उनको पार्टनर बना लिया है और राज के फेवरेट विराट को भी फर्म में रखने के लिए उसके साथ डील की है कि राज के सारे केसेस यही हैंडल करेगा। विराट एक प्ले बॉय है और अनुष्का से शादी करके बिग बनना चाहता है। अनुष्का इसको सीरियस वाला लव करती थी, बट विराट ने इसको चीट किया तो अनुष्का ने ब्रेकअप कर लिया। इन सभी से अलग अंकिता राजदीप की नाजायज़ बेटी, ये राजदीप से रिवेंज लेने को इनकी फर्म में एंट्री कर चुकी है और अभी अनुष्का के अंडर इंटर्न है। अनुष्का ने अपना नाम बनाने को घर छोड़ दिया था तो इसकी बाकी फैमिली इसको अभी हेट करती है, स्पेशली अनुष्का की दादी। अब आगे की story episodes by episode start करती हूँ। तो राजदीप कोमा में चला गया है और सभी इस चीज़ के लिए अनुष्का को ब्लेम कर रहे हैं क्योंकि अनुष्का ने राजदीप का ऑपरेशन इस छोटे हॉस्पिटल में कराने को एग्री किया था। विराट तो यहाँ तक बोल देता है कि आगे से कोई डिसीजन इससे पूछ कर लेना, पर अनुष्का ऐसा नहीं करने वाली। तब राजदीप का एक्सीडेंट हुआ था और ऑपरेशन तभी होना ज़रूरी था। अभी राजदीप को बेटर हॉस्पिटल ले जाया जाए या घर, इस बात पर आर्ग्यू होने वाला है। उधर अंकिता आज अपनी मोम के साथ घर पर ही डेट सेलिब्रेट कर रहे हैं। इनको एंग्जाइटी अटैक्स और बैड ड्रीम्स आते हैं। अभी ये आपस में बातें कर रहे थे, जैसे ही अंकिता के फादर राहुल की बात हुई इनको अगेन अटैक आया। ये बोलने लगती है कि राजदीप अंकिता को भी मार देगा। तभी टेबल पर गलती से आग लग गई और इनकी कंडीशन आग को देखकर और ज़्यादा ख़राब हो गई। उधर घर पे राजदीप को बेटर हॉस्पिटल ले जाया जाए या घर रखा जाए, इस बात पे बहस हो रही है। अनुष्का बोल रही है कि राज को घर पे फैमिली के प्यार के बीच में रखना चाहिए, बट दादी जी बोल रही है कि घर छोड़कर जाने वाली अब घर के प्यार की बात कर रही है, मतलब काफ़ी सारे टोन्स। तो अनुष्का रोते हुए यहाँ से चली गई। अनुष्का का भाई सिड इसको संभालता है। अब अनुष्का इंस्पेक्टर भिड़े को कॉल करके राजदीप के एक्सीडेंट की कोई लीड मिली है क्या ये पूछती है। इंस्पेक्टर को अनुष्का पर क्रश है, पर काम तो ये अभी तक कुछ किया नहीं है। अभी भी बस इसको डाउट ही है कि मे बी राजदीप का एक्सीडेंट नहीं बल्कि मर्डर करने का अटेम्प्ट था वो।
उधर विराट अब राजदीप का केस लड़ रहा है। आज ये मेहता का केस लड़ने आया। मेहता अनुष्का के नानू हैं। आज विराट ने इनके उस केस को क्लोज करा दिया जिसको राजदीप फोर इयर्स से नहीं जीत पाया था। विराट ने उसकी सेटलमेंट कोर्ट रूम से बाहर कराने का सजेशन दिया और दोनों पार्टीज मान गई। अब विराट सीधा ऑफिस जाके राजदीप की चेयर पर बैठ गया। इसको बहुत जल्दी है यहाँ तक पहुँचने की। अनुष्का इस चेयर पर अभी तक खुद भी नहीं बैठी है, तो विराट के इस बिहेवियर से इसको गुस्सा आता है। पर विराट को तो लाइन मारने से ही फुर्सत नहीं है। ये बोल रहा है कि ये अनुष्का के लिए ही इस फर्म में रुका था। आज अनुष्का ने इसको डायरेक्टली इसकी जगह अपनी लाइफ में क्या है दिखा दी। अनुष्का बोलती है कि तुमने डैड के सारे क्लाइंट्स ले लिए, मेरे लिए छोड़ा ही क्या है? तुम क्लाइंट्स की उस डील की वजह से रुके हो, मेरे लिए नहीं, और तुम कभी मेरी लाइफ में वापस आ ही नहीं सकते। ये थ्री इयर्स पहले मूव ऑन कर चुकी है। उधर अंकिता आरकई रूम में अपने फादर के केस फाइल ढूंढ रही थी, पर इसको किसी काम से बाहर आना पड़ा। यहाँ इसको हर्ष ने पकड़ लिया। ये भी ऑफिस में न्यू ही ज्वाइन किया है और आते ही अपनी चार्मिंग स्माइल और स्वीट स्वीट बातों से अंकिता को वू करने की कोशिश में लगा हुआ है, पर अंकिता का गोल क्लियर है। अब इंस्पेक्टर भिड़े ने अनुष्का को कुछ दिखाने को पुलिस स्टेशन बुला लिया। इनको वो ट्रक मिल गया है जिससे राजदीप का एक्सीडेंट हुआ था। नेक्स्ट टोल नाके पर उसकी पिक है, पर अभी वो ट्रक तेलंगाना में है। अब अनुष्का राजदीप के कॉल रिकॉर्ड्स मांग रही है, पर इंस्पेक्टर ने तो अभी तक वो भी नहीं निकलवाए। जो काम इन्वेस्टिगेशन का फर्स्ट स्टेप होना था वही अब तक नहीं हुआ। अनुष्का को इस पर गुस्सा आ गया और चिल्लाने लगी, तो इंस्पेक्टर ने भी रिएक्ट कर दिया। अभी अनुष्का इसको सॉरी बोल के निकल गई। अब अनुष्का एक्सीडेंट वाली लोकेशन पर जाकर वहाँ की पिक्स लेती है और फिर राजदीप के ड्राइवर से क्वेश्चन करती है कि और किसको पता था कि राजदीप पार्टी से निकल रहा है, बट ये बोलते हैं कि इस बात का तो इनको भी नहीं पता था। अनुष्का की गट फीलिंग्स बोल रही है कि कुछ तो गड़बड़ है। उधर अंकिता अगेन आरकई रूम में आ गई है और 2000 के केसेस के बॉक्स से अपने फादर के केस फाइल को ओपन करती है, बट उसमें तो एक भी पेज नहीं है, ये खाली है। अब अनुष्का घर गई तो यहाँ इसके नानू मेहता आए हुए हैं। राजदीप ने अनुष्का के बचपन से ही अनुष्का को इनसे अलग रखा है। आज ये एडवाइस दे रहे हैं कि राजदीप को स्वीडन के हॉस्पिटल में शिफ्ट करा देना चाहिए। अनुष्का के मामा सरवन एक प्राइवेट जेट को अरेंज करा देंगे। गायत्री दादी तो बहुत खुश हो गई, बट अनुष्का हैप्पी नहीं है। ये बोलती है कि डैड कभी नानू से हेल्प ना लेते और अब ये भी अपने फादर के साथ इसी घर में शिफ्ट हो रही है। अब इस फैमिली को साथ मिलकर डिसाइड करना है कि राजदीप को स्वीडन शिफ्ट कराया जाए या फिर घर पे रखा जाए। बाहर मेहता अनुष्का को समझाता है कि राजदीप का ध्यान रखने को काफ़ी लोग हैं, तुम्हें अपने लिए एक हाई प्रोफाइल केस की ज़रूरत है ताकि उसको जीतकर अपना नाम बना सको। तुम अपने काम पर ध्यान दो।
उधर ऑफिस में अंकिता जेम्स से पता लगाती है कि 2000 वाली फाइल्स कहाँ हैं, मिल ही नहीं रही। ये बताते हैं कि कंप्यूटर के आर्काइव में ढूंढो, वहाँ मिलेगी। बट जब अंकिता ने वहाँ ढूंढा तब भी इसके फादर की फाइल नहीं मिली। उधर अनुष्का अपने रूम में मेहता की बातें सोच रही है कि इसको एक हाई प्रोफाइल केस ढूंढना होगा। तभी इसको आज की ट्रेंडिंग न्यूज़ का पता चला जो आर्यमान के बारे में है। आर्यमान क्रिकेट टीम का कैप्टन है और बहुत पॉपुलर है। एक लड़की श्रुति ने आर्यमान के साथ अपनी पिक अपने अकाउंट पर अपलोड की है काफ़ी सारे टैग्स के साथ, hashtag after party, hashtag before party, hashtag secret. तो अनुष्का को लग रहा है कि श्रुति कुछ तो बोलना चाहती है पर खुलकर नहीं बोल रही है। आर्यमान की क्रिकेट टीम के ओनर मेहता ही हैं। आर्यमान की ऐसी ट्रेंडिंग न्यूज़ की वजह से इनकी टीम की रेप्यूटेशन भी स्टेक पर लगी हुई है, पर आर्यमान इसको लाइटली ले रहा है। तभी अनुष्का आर्यमान के बारे में पूछने को इनको कॉल की। ये बताते हैं कि इंडिया की लड़कियां आर्यमान पर जान देने को रेडी हैं, तुम उसको मिलो और उसे समझाओ कि उस सोशल मीडिया पोस्ट को लाइटली ना ले, उसको लीगल गाइडेंस दो। अब अनुष्का हॉस्पिटल गई, वहाँ इसको इनके फैमिली लॉयर करसी मिलते हैं। ये इनसे पूछती है कि ऐसी सिचुएशन में क्या करना चाहिए जहाँ केस बन सकता है पर अभी बना नहीं है। तो ये बोलते हैं कि या तो केस बन जाने दो या फिर बना लो, बेस्ट वे वही होगा जो तुम डिसाइड करोगी। अब अनुष्का खुद हाई प्रोफाइल केस क्रिएट करने वाली है। उधर ऑफिस में अंकिता जेम्स से पूछ रही है कि फाइल्स तो कंप्यूटर में भी नहीं है। तो ये बताते हैं कि 2000 में कंप्यूटर में एक वायरस आया था और उसमें काफ़ी सारी फाइल्स डिलीट हो गई थी। तभी अनुष्का यहाँ आई और अंकिता को हाफ आवर में आर्यमान की सारी डिटेल्स लाने को बोलती है। हर्ष अंकिता को बाहर खड़े होके बहुत ध्यान से ऑब्जर्व कर रहा है। तभी विराट यहाँ आता है और इसको ऑफर देता है कि ये दोनों लेडीज़ क्या प्लान कर रही हैं ये पता लगा कर दो, बदले में विराट हर्ष को अपनी टीम में ले लेगा। अब अनुष्का को आर्यमान के बारे में काफ़ी डिटेल्स मिल चुकी है। ये एक पार्टी में गई, वहाँ पे आर्यमान भी आया और विराट भी। विराट आर्यमान का बेस्ट फ्रेंड है। आर्यमान भी विराट के जैसे ही एक प्ले बॉय है। फ़र्क बस इतना है कि आर्यमान की क्रिकेट स्किल और पॉपुलैरिटी की वजह से इसकी फीमेल फ़ैन फॉलोइंग काफ़ी ज़्यादा है। अब ये अनुष्का से मिलता है। अनुष्का इसको बताती है कि श्रुति ने वो पिक्स सोशल मीडिया से डिलीट तो कर दी है, बट इसका मतलब ये नहीं है कि वो केस नहीं कर सकती। तुम्हारी अब तक की अचीवमेंट्स सब कुछ स्टेक पर है, तुम्हें लॉयर की नीड है। बट आर्यमान बोल रहा है कि इस तरीके की चीज़ें इसके साथ डेली होती हैं, इसे लॉयर की नीड नहीं है। तभी यहाँ विराट आ गया और आर्यमान से बातें करने लग गया, तो अनुष्का यहाँ से चली गई। उधर ऑफिस में हर्ष अगेन अंकिता पर लाइन मार रहा है और डेट पर चलने को बोल रहा है, बट अंकिता इसको अपना एक पर्सनल काम करने को बोलती है। हर्ष कुछ भी करने को रेडी है, बस अंकिता को इसके साथ डेट पर जाना होगा।
अंकिता के लिए वो काम इम्पोर्टेंट था तो ये मान गई। इधर पार्टी में इन दोनों की वही प्लेबॉय वाली टॉक। फिर आर्यमान की एक्स आयशा यहाँ आ गई। आर्यमान विराट को उसे हैंडल करने को बोलता है और खुद अनुष्का से मिलके बात करने गया। बात करने नहीं, एक्चुअली ये अनुष्का के और क्लोज जाने गया था। तभी अनुष्का इसको बता देती है कि श्रुति के पास तुम्हारी रैंडम पिक्स हैं, इस चीज़ को सीरियस लो। तो आर्यमान पूछता है कि तुम इसमें इतना पर्सनल क्यों हो रही हो? तो अनुष्का इसको सच बता देती है कि तुम्हारी टीम के ओनर मेहता मेरे नानू हैं। अब आर्यमान ने अनुष्का का नंबर ले लिया। नेक्स्ट डे हर्ष ने अंकिता का काम कर दिया। अंकिता को किसी तरह आर्यन की उस कंट्रोवर्सी वाली गर्ल श्रुति तक पहुंचना था, तो हर्ष ने सिमरन से किसी तरह लौंग वाला जुगाड़ लगाकर मिलवा दिया। सिमरन श्रुति की क्लोजेस्ट फ्रेंड है। सिमरन के बोलने पर ही श्रुति ने वो पिक्स अपने अकाउंट से डिलीट की थी। सिमरन बताती है कि श्रुति आर्यमान की एक्स गर्लफ्रेंड थी। आर्यमान जैसे लोग सिंपल गर्ल्स को डेट करते हैं ताकि उनके साथ कुछ भी कर सके और बच के निकल जाएं। आर्यमान हैव 50 शेड्स। श्रुति कभी-कभी इसके लिए अलाउ करती थी, बट ब्रेकअप के बाद वो पोस्ट डाल दी। अब अंकिता यहाँ सिमरन को इंस्टिगेट करती है कि तुम श्रुति को मनाओ कि वो आर्यमान के अगेंस्ट एक्शन ले। श्रुति के साथ गलत हुआ है तो उसको आर्यमान जैसों को फ्री नहीं जाने देना चाहिए। सिमरन बोल रही है कि श्रुति कर भी क्या सकती है, आर्यमान इतनी बिग पर्सनैलिटी है। तो अंकिता ने इसको एडवाइस दी कि श्रुति आर्यमान के अगेंस्ट रेप केस फाइल कर सकती है। अब सिमरन श्रुति को रेप केस फाइल करने को तो मनाएगी, बट अभी अपने फ़ायदे की बात कर रही है कि इसको क्या मिलेगा। Such a selfish friend. Ankita इसको प्रॉमिस करती है कि केस फाइल होने से सभी का फ़ायदा होगा। उधर ऑफिस में आर्यमान के केस के लिए विराट और अनुष्का के बीच अगेन आर्ग्यूमेंट हो गई। विराट को अब ये केस भी चाहिए क्योंकि ये आर्यमान का फ्रेंड है, बट अनुष्का को भी ये केस चाहिए क्योंकि आर्यमान राजदीप का क्लाइंट नहीं है, न्यू क्लाइंट है, तो ये केस इसको मिल सकता है। ऊपर से मेहता ने ये केस अनुष्का को ही लेने को बोला है। अब यहाँ करसी ऑर्डर करते हैं कि आर्यमान को ही डिसाइड करने दो कि वो अपना केस किसको देगा। फिर विराट हॉस्पिटल में अब अनुष्का की सिंपैथी गेन करने चला गया। ऑफिस में ये कुत्तों जैसे लड़ता है और बाहर ऐसे इमोशनली मैनिपुलेट करने आ जाता है। बट अनुष्का आज भी वीक नहीं पड़ी, ये विराट के नार्सिसिस्ट बिहेवियर से फेड अप हो चुकी है, तो इसको खुद से दूर रहने को बोलती है। गुस्से में विराट इसको इमोशनल फूल बोलकर निकल गया। इन दोनों को मेहता ने देख लिया था। ये अनुष्का को बताते हैं कि तुम्हारी मोम राधा भी ऐसी ही थी, इमोशनल। इमोशनल होने के साथ साथ प्रैक्टिकल होना भी ज़रूरी होता है। तुम सही कर रही हो अपने लिए नो बोलकर। हमें खुद के इमोशंस, खुद की लाइफ को फर्स्ट रखना ही चाहिए।
अब ये टू प्ले बॉयज़ एक बार में इंजॉय कर रहे हैं। तभी आर्यमान की मैनेजर इसको कॉल करके बताती है कि कल का शूट कैंसिल हो गया है। अब ये सैड होकर बाहर से बाहर निकला तो यहाँ मीडिया इसका वेट कर रही है। ये दोनों छिपके से क्लब के पीछे वाले गेट से भाग गए। उधर अंकिता अब हर्ष के फेवर के बदले इसके साथ डेट पर आ गई है। हर्ष पूछ रहा है कि सिमरन को ऐसे केस के लिए चढ़ाकर इसे क्या मिला, तो ये बताती है कि अगर श्रुति ने केस फाइल कर दिया तो अनुष्का को एक सॉलिड केस मिल जाएगा और अंकिता को फर्म में परमानेंट जगह। हर्ष इसका मजाक बनाता है और बोलता है कि आर्यमान वो केस विराट को देगा, ना कि अनुष्का को, क्योंकि विराट आर्यमान का बेस्ट फ्रेंड है। अब श्रुति ने आर्यमान के अगेंस्ट एफआईआर लॉन्च कर दी है, तो मीडिया में अब ये न्यूज़ और ज़्यादा वायरल हो चुकी है। मेहता चिल्ला रहा है क्योंकि इनकी टीम का नेम आर्यमान से जुड़ा हुआ है और अनुष्का की कॉल आर्यमान नहीं उठा रहा, वो इसको अवॉइड कर रहा है। उधर विराट आर्यमान से मिलने उसके घर गया और उसको बताता है कि इसके अगेंस्ट एफआईआर लॉन्च हो चुकी है, पुलिस इसको अरेस्ट कभी भी कर सकती है। तो ये ठरकी बोल रहा है कि इसको तो लड़की का चेहरा भी याद नहीं है, रेप नहीं हो सकता, जो भी हुआ होगा वो लड़की की कंसेंट से हुआ होगा। अब विराट एडवाइस दे रहा है कि इनको आर्यमान को बचाने को श्रुति को कैरेक्टरलेस प्रूव करना होगा, पर आर्यमान ये नहीं करना चाहता। विराट के अकॉर्डिंग बस यही एक तरीका है श्रुति को विलन प्रूव करके आर्यमान को हीरो बनाने का। अब अनुष्का ने अंकिता को नाइट में ही वापस ऑफिस बुला लिया ताकि और कोई तरीका निकाल सके आर्यमान के केस को लेने को। नेक्स्ट डे अनुष्का आर्यमान के फादर से मिलने उसके घर गई। जब से आर्यमान को पॉपुलैरिटी मिली है उसने अपने फादर से बात करना बंद कर दिया था, तो ये भी उसको फोर्स नहीं किए। पर आज जब आर्यमान पर रेप का चार्ज लगा है तो ये अपने बेटे की ही साइड ले रहे हैं। इनको लगता है कि इनकी परवरिश ऐसी नहीं थी कि आर्यमान रेप करे। अनुष्का इनको मनाती है कि आर्यमान से ये बात करें क्योंकि अभी आर्यमान को इनके ट्रस्ट की बहुत ज़रूरत है और अनुष्का एक गर्ल है, तो ये श्रुति के पर्सपेक्टिव को अच्छे से समझकर इस केस को जिताने में हेल्प कर देगी, तो ये मान गए। अब अनुष्का अंकिता के साथ वापस आ रही है। यहाँ इन दोनों के बीच नॉर्मल बातें हुई। अंकिता ने अनुष्का को अपने फादर राहुल की डेथ के बारे में बताया। उनकी डेथ एट इयर्स पहले एक कार एक्सीडेंट में हुई थी। अनुष्का ने राहुल का नेम कभी नहीं सुना था। अंकिता को लगा कि अनुष्का कुछ रिएक्ट करेगी, तभी इंस्पेक्टर भिड़े का कॉल आता है। वो बोलता है कि उसने एक्सीडेंट वाला ट्रक और ड्राइवर पकड़ लिया है। ये एक हिट एंड रन का केस ही था, तो अभी केस क्लोज कर रहे हैं। अनुष्का नहीं चाहती थी कि ये केस क्लोज हो। इसको लगता है कि किसी ने राजदीप को जान से मारने की कोशिश की है।
अब अनुष्का सीधा मेहता को कॉल करके डिसाइड कर लेती है कि राजदीप घर पे ही रहेंगे और ये उनके साथ रहेगी। अब सिक्स आवर्स के बाद ये अपने बेटे के पास आ गए। यहाँ विराट भी है अपनी वही प्लानिंग के साथ कि श्रुति को कैरेक्टरलेस प्रूव करेगा। तभी यहाँ अनुष्का भी आ गई। आर्यमान और उसके फादर मिलकर डिसाइड करते हैं कि आर्यमान का केस अनुष्का और विराट मिलकर ही लड़ेंगे। अब यहीं पर अभी तक के ऑन एयर एपिसोड्स की स्टोरी एंड हो गई। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक ज़रूर करना और अपना ओपिनियन इस मूवी के बारे में या हमारे चैनल और इस वीडियो के बारे में मुझे कमेंट में ज़रूर बताना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then take care of yourself, bye bye.